लोकसभा चुनाव की जब लहर थी जम्मू कश्मीर में, तो जम्मू में जय डुग्गर के नारों से गूंज उठता था। और आज हम बातचीत करेंगे चौधरी लाल सिंह से, पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं। और मुद्दा यह है कि all party meeting जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने बुलाई है, उसमें जो है आखिर क्यों एक बड़ा चेहरा, एक बड़ा नेता चौधरी लाल सिंह को आखिर क्यों invite नहीं किया, इस पर चर्चा करेंगे। चर्चा करने के साथ हमारे साथ जो है चौधरी साहब मौजूद हैं। सो साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आखिर क्यों नहीं invite किया गया, क्या लगता है केंद्र सरकार की मंशा?
ये तो उनको पता होगा। अगर ये मीटिंग थी पॉलिटिकल पार्टीज की, तो फिर तो ये दे कांट स्टॉप अस, हमें नहीं रोक सकते। अगर ये मीटिंग इनकी अपनी मनचाही कोई प्लानिंग है, किससे क्या करवाना है, लिखवाना है, कैसे कैसे होना है, तो ये वो इनका अपना तरीकाकार है।
जी।
क्वेश्चन ये है कि इस समय जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, उनके पास लिस्ट नहीं है कि, कि उनके पास कौन कौन पार्टी है और कौन कौन सी पार्टी वहाँ रजिस्टर्ड है जम्मू कश्मीर में। और जम्मू की भी देखिए, जम्मू की दो तीन पार्टी तो अभी बनी है, मेरे बाद में बनी है, जो इसमें शामिल हैं अभी मीटिंग में, और बाकी तो पुरानी है।
बिल्कुल।
और फिर वही टीम है जो वहाँ उस दिन गुपकार अलायंस बनाया था, you know better, और बाद में कुछ हट गए, कुछ रह गए, ऐसे है। तो वही है, सेम वही बोतल है, वही शराब है, वही पानी है। तो कहने का मकसद है कि जम्मू में, जम्मू के लोगों को रिप्रेजेंटेशन इन्होंने फॉर ग्रांटेड रखी हुई है। जम्मू वाले हमारे साथ हैं, पड़ जाएंगे वोट, दो सीट्स हमने ले ली, बीडीसी ले ली, डीडीसी ले ली, अगला भी ले जाएंगे। मतलब ये प्लानिंग उनके दिमाग में मेरे से भूत भरा हुआ है। लेकिन लोगों ने कोरोना के दिनों में जो अभी चल रहे हैं, इसमें जो लोगों ने हमारे साथ जो भी हमारे शिकस्त हुई थी, कहीं हारे थे, तो अब फिर हम कोरोना के दिन फिर जीते। लोगों ने कहा हमें Chaudhary Lal Singh as a adviser, as a health minister चाहिए। बड़ी डिमांड लोगों की, जो लोगों के मन में सोच थी उन्होंने करी। आज फिर ये बात हुई, ये बात हुई कि मीटिंग बुलाने की, तो मैं सारा सोशल मीडिया दूसरा देख रहा हूँ कि सब लोग कह रहे हैं कि लाल सिंह जी क्यों नहीं। तो क्वेश्चन है कि हमें इस बात की ताकत मिल रही है, हम कमज़ोर नहीं हो रहे। कमज़ोर ये हो रहे हैं कि कम से कम लोगों को इनकी करतूत सामने आ रही है कि कितना इरिटेट है हमसे। They are more frustrated than उनसे नहीं है, कश्मीर वालों से, हमसे है जो जम्मू वाले लोग।
तमाम पॉलिटिकल पार्टी को invite किया है।
आप देखिए, नौ नाइन आदमी, चौदह में से नाइन आदमी कश्मीर के हैं, तो नौ इधर के क्यों नहीं?
ओ भाई साहब, आपने पांच जो बंदे रखे हैं, पांच में तो एक पार्टी प्रेसिडेंट है, वो तो जम्मू कश्मीर का है। बाकी आपने एक डिप्टी सीएम इसलिए ताराचंद जी को रखा कि डिप्टी सीएम रखेंगे तो हमारे दो डिप्टी सीएम आएंगे। कहते हैं एक चीज लोगे उसके साथ दो मिलेंगी, ये दो मिली इनको, एक डेढ़ महीने वाला डिप्टी सीएम और एक डेढ़ साल वाला डिप्टी सीएम, वो लगा के अपनी इन्होंने मेजॉरिटी बढ़ाने की कोशिश की है। और साथ में तीन बंदे ये जम्मू से दे लें तो दो आदमी आपको इन्होंने जम्मू से अलग से जो, जो अलग है, दो रखे, तो पांच में दो आदमी हैं। आप बताइए कि जम्मू का क्या होगा भाई दी, यही सोच है इनकी। हमने 2004 में, मैं देख रहा था, ये चल रहा था कि 2004 में कहा था, जिस जमाने में कांग्रेस की सरकार थी भी जम्मू स्टेट बना दो, अलग स्टेट, ये स्यापा खत्म हो जाएगा, ये मुश्किलें खत्म हो जाएंगी जम्मू कश्मीर की। जम्मू को स्ट्रांग नहीं करोगे आप, जम्मू बर्बाद करोगे क्या? जम्मू स्ट्रांग चाहिए, जम्मू आज स्ट्रांग हो जाए। 70 साल जम्मू को कमजोर किया गया और इनके जो अभी 7 साल के पीरियड में जम्मू कश्मीर को जितनी मार इन्होंने चढ़ाई है, मैं सोचता हूं कभी किसी ने ऐसा नहीं किया होगा। I am sorry for that, बहुत दुख है इस बात का।
तो सर, चेहरा आपका तो मोदी साहब को याद होगा, आखिर क्यों, क्या लगता है कि सिर्फ चौधरी लाल सिंह ही क्यों, एक बड़ा नेता, एक बड़ा चेहरा, आखिर क्यों इस मीटिंग में, क्या लगता है कि क्या हो सकता था अगर आपको वहां पर बुलाते तो?
देखो, बात यह है, पहले जो मीटिंग रखी है उसका एजेंडा क्या है, सबसे प्रायोरिटी, और एक आदमी का समय क्या है, कितना कहेगा, और मीटिंग क्या कितने घंटे की है या कितने मिनटों की है, और मीटिंग कम से कम भी ये, ये डेमोक्रेटिक प्रक्रिया में अगर जाना हो तो डेमोक्रेटिक कंट्री में आपको ये बात समझ होनी चाहिए कि सबको खुले तौर पे बात रखने का मौका मिले। जम्मू के और भी लोग हैं जो पॉलिटिकल पार्टियों से हटके जम्मू के हित के लिए लड़ते हैं, बहुत से लोग हैं सामने इलेक्शन लड़े हैं।
तो साहब, क्या लगता है आपको कि जिस तरह से एक सस्पेंस भी रहा था, कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ बड़ा, क्या लगता है कि जम्मू कश्मीर में कुछ होगा बड़ा?
इन्होंने क्या बड़ा करना है? इन्होंने आज तक जो किया है तो बुरा ही किया है। ब-, बड़ा क्या किया, अच्छा क्या किया भाई दी भी स्टेट थोड़ी अच्छा किया था क्या? लोग बड़े खुश हो रहे थे कि हमें गफ्फे लगने मिले। और उसके बाद जम्मू की 370 तोड़ी कि हमारे माइन मिनरल खाने के लिए। इन्होंने देवदार पे नज़र रखी है, आपको पता होना चाहिए आपके पानी को कैसे खाएंगे, इन्होंने नज़र रखी है। इन्होंने आपके रेत बजरी खाने की बात करी है, आप सोच नहीं सकते। इनकी जो लाल टपकरी है ना, लंबी लंबी, इसको खाने के लिए उसकी तैयारियां कर रहे हैं भाई साहब।
बिजली का निजीकरण भी किया जा रहा है और क्या लगता है कि अभी 7 लाख स्मार्ट मीटर भी लगने हैं, क्या लगता है कि तरक्की होगी, विकास होगा?
मार चढ़ेगी जितनी चढ़ सकती लोगों को, और कुछ नहीं मिलना। मार चढ़ेगी जितनी चढ़ेगी लोगों को, जितना बुरा हाल लोगों का हो सकता है उसके बगैर। लेकिन हम लोगों के साथ हैं, लोगों ने हमारा बड़ा साथ दिया है, इस बात के लिए हम खुश हैं कि कोरोना के दिनों में भी हमारे नाम को चलाया और आज भी लोग हमारे नाम को चला रहे हैं। हमें इस बात की खुशी है कि पीपल are with us, और इलेक्शन के दिनों में अगर ये साथ दे देंगे, हम ठीक कर देंगे स्टेट को, no problem, there is no dispute, will sort out. हमारे पास ये भी है और ये भी है, इनके पास कभी ये होता कभी ये नहीं होता, कंफ्यूज हो जाते हैं। ये दोनों चीज़ें साइमल्टेनियसली नहीं चलेंगी तो चलेगा, ऐसे कुछ नहीं चल पाएगा।
माइनिंग को लेकर एक हंगामा हुआ था, भाजपा के नेता ही भाजपा में आपस में भिड़े थे, तो क्या लगता है कि आपसी लड़ाइयाँ?
बात यह है कि जब भी किसी ने बात करनी हो दम होना चाहिए। बात करके पीछे हट जाना बुजदिली होती है, हैं? फिर बुजदिली में बड़ा लोग, लोगों में कैसे जाना कल को इन लोगों ने, और जो इल्ज़ाम लगे थे वो सरकार की तरफ से वो कन्फर्म होने चाहिए थे, उस पर उसकी, उसकी इंक्वायरी ज़बरदस्त होनी चाहिए थी, क्यों नहीं हुई? ये सीरियस एलिगेशन थे। I am sorry.
तो सर, एक सवाल, बड़ा अहम सवाल है, लोगों के हित का सवाल है। पेट्रोल के दाम बढ़ते जा रहे हैं, डीजल के दाम बढ़ते हैं, लेकिन रसोई घर का बजट भी बढ़ रहा है, तो क्या लगता है कि सर?
आप एक बात समझ लो कि पेट्रोल और डीजल <clears throat> दाम होते हैं। डीजल ट्रैक्टर चलाता है खेतों में, पेट्रोल चला रहा है, <clears throat> गाड़ियाँ चला रहा है, इंडस्ट्री चला रहा है, रेल चला रहा है, तो वहाँ से दाम आपके रसोई के कैसे कम हो सकते हैं? रसोई तो बढ़े ही बढ़ेगी, रसोई तो इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि ये जितने लोग हैं इनका तो टब्बर टुब्बर तो मेरे ख्याल है प्रॉब्लम तो है नहीं कोई। प्रॉब्लम तो लोगों को आ रही है कि जो लोग अपने बच्चों को इसको क्या चाहिए, क्या मिलना चाहिए, इनको किस चीज़ का, किस चीज़ की परेशानी है। रसोई तो जितनी उस औरत को, घर, घर वाले को चलाने वाली औरत को पता है, या उसके मालिक को, जैसे आप हैं हम हैं कि भाई साहब ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, कैसे गुजारा करना लोगों ने। इतनी सख्ती है रसोई में, आप कैसे नहीं कह नहीं सकते। अब सरसों का तेल कहाँ चला गया, दालें कभी इतनी नहीं बढ़ी, कोई चीज़ भी नहीं बढ़ पाई। और मार्केट में किसान की चीज़ का इतना बुरा हाल है, आम उसके लीची उसकी सड़ रही, बुरा हाल हुआ है, खरबूजा उसका बुरा हाल से बिका, और तरबूज देखें उसका, खीरा देखें, उसकी फसल की बुरी हालत है। और जो चीज़ इनके कंट्रोल में है उसके बाद देखिए क्या हाल है।
स्वास्थ्य मंत्री भी रह चुके हैं आप, मुझे ये बताइए कि जिस तरह से कोविड का हाहाकार था जम्मू जम्मू में, खासकर जम्मू की बात करें, लोग मर रहे थे, लेकिन मीडिया अपना काम कर रही थी, लेकिन मीडिया पर प्रतिबंध लगाया गवर्नमेंट कॉलेज में। आप अगर मंत्री होते वहाँ पर तो आप क्या ऐसा करते?
हम तो मीडिया को खुलेआम लेके जाते, आओ चलें साथ। मीडिया मेरी मुखालफत नहीं करेगा तो मैं ठीक कैसे होऊंगा? मीडिया मेरा करेक्ट, मेरी करेक्शन है।
अगर वो मेरी वो गलत बात, गलत काम को करेक्ट नहीं करेगा तो मैं गलती रहूंगा और ज़्यादा बड़ी गलती करूंगा। अगर मैं ठीक चल रहा हूं तो वो ठीक नहीं करेगा तो वो भी गलत है। इसलिए तो करेक्शन जो है, जो मेजर्स हैं, वो मीडिया को लेने चाहिए। और मीडिया की, मैं कहता हूं कि मीडिया अच्छे तरीके से काम करे, कल सुधर सकते हैं सारे लोग। कुछ कमियां हैं, आपको सब, सबको समझनी चाहिए। कहीं पॉलिटिकल कमियां हैं, सियासी कमियां हैं, कहीं समाजी बातें करते हैं, है समाज की बात ही नहीं। इसलिए मैं मीडिया, मीडिया के लोगों ने जिस तरीके से काम अपना करने की कोशिश की, अगर वो कोरोना में उनको भी हो सकता है ना, और जम्मू कश्मीर एक ऐसी जगह है जहाँ उसको कोरोना वॉरियर नहीं कहा गया, उसको बिल्कुल नहीं कहा गया। उसके कई लोग हमारे बच्चे मर भी गए हैं इसमें कि मैं, मुझे ज़्यादा कुछ मिलेगा, मैं ज़्यादा काम करता हूँ, बेचारे ने काम किया, कई बच्चे चले गए, तो क्या मिला किसको इससे? अब अदर स्टेट में चले जाओ, सब स्टेट को अगर डॉक्टर को भी किया कि पुलिस को भी किया, तो उन्होंने मीडिया को भी प्रायोरिटी दी है। तो मैं समझता हूँ कि मीडिया को रोकने का मतलब है अपनी कमज़ोरियों को रोकना, अपनी कमज़ोरियाँ उसको छुपा देना अंदर, ताकि मीडिया दिखा ना दे। और है, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ ये ऐसी चीज़ें नहीं हो। मैं तो ये कह रहा था कि आप कैमरा लगाओ, उसमें मीडिया भी नहीं आता, कोई भी नहीं आएगा। आप कैमरा लगा दो यहाँ, वो कोरोना है, कैमरा लगे, कौन डॉक्टर गया, कौन देख रहा है, क्या नहीं देख रहा, नहीं देख रहा, कितनी बार देखा, कम से कम उनके फैमिली को, उनके अटेंडेंट को पता होना चाहिए। और अटेंडेंट जब आता है तो उस समय उसको किट नहीं देते, जब उसका मर जाता है उसको किट देते हैं। क्या बात है, ये तो नॉनसेंस है यार, क्या बताऊँ।
अभी अनलॉक किया गया है जम्मू डिस्ट्रिक्ट को या तमाम अदर डिस्ट्रिक्ट को, तो क्या लगता है कि अभी जिस तरह से वैज्ञानिकों ने थर्ड वेव की चेतावनी दी है, तो क्या हमें तैयारियां करनी पड़ेंगी?
देखो, लोगों को अपने आप को खुद संभालना पड़ेगा, क्योंकि इनकी तरफ से ऑक्सीजन कैसे कमी होती है। अब हम, हमारे लोगों में वैसे भी ऑक्सीजन, आपको देखिए पॉल्यूशन के कारण भी, वैसे भी पेड़ पौधों का भी ऑक्सीजन कितनी पैदा करते हैं। तो आप लोग अपनी ऑक्सीजन को, और सिगरेट पीने से, शराब पीने से, चिट्टा खाने से, नशा करने से आपकी ऑक्सीजन वैसे भी कम होती है इंसान की। कभी भी देखना, जो भी स्मोकर है उसकी कभी टेस्ट करना, चेक करना, उसके अंदर जितनी ऑक्सीजन चाहिए होती वैसी नहीं होती। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने आप को खुद भी संभालना चाहिए। सारी चीज़ें इन पर डिपेंड करोगे जिनको खुद ही नहीं पता है, उनसे बचोगे क्या? बचा पाएंगे आपको? क्या बात करते हैं आप? इसलिए खुद बचिए। उन्होंने कहा भी था आत्मनिर्भर, तो बड़ा अच्छा डायलॉग दिया था, उसको समझना चाहिए। वो इसलिए कहा था कि अपने आप को बचाओ।
चलिए, शुक्रिया। तो चौधरी लाल सिंह से हम बातचीत कर रहे थे और all party meeting भी जल्द होने वाली है और इस पर पूरी चर्चा की। आप भी अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा कि आपको क्या लगता है ये खबर देकर। आप अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। तमाम जम्मू कश्मीर की बड़ी खबरें लेकर मैं आपके सामने फिर से हाजिर हूँगा। आप लोग देखते रहिए Jammu Parivartan. कैमरामैन अभिषेक कुमार के साथ। जय हिंद।